कि अब दोस्तों वेल्कम बैक टू मैं चैनल कैसे हूँ आप सभी लोग आज मेरे विटे की ख़र माईश है कि तो आज आप पास्ता बना के खिलाओ तो मैं आपको लेकर चलती हूं कि चलने और आज मैं बनाने वाली हूं पास्ता आईए वही नहीं लेकर संड़े की सब्सक्राइब कर दिया गया है तो मुझे पता नहीं लेकिन यह कि जितनी गवर्मेंट सब्सक्राइब कर दिया है इनको सबको हाफडे कर दिया डाइवे से ऑफिस रहेगा तो यहां पर मैंने थोड़ी तैयारी करके रखी हुई है मैंने यह पर पास्ता को बोड़ी करके यह वाले तो इनको मैंने बोल्डी करके रखा हुआ है और यहां कि कुछ मैंने सब्सक्राइब करते रखी हुई है जैसे कि शिम्ला मिट्च है गाजर है त्याज है और अपने फसंद से कोई सब्सक्राइब कर दो यही वाले लिए उसके साथ मैं है पर वैने चेंज लिए आप यह है और यह है यहां परड़ा सा प्रके बटर तो अब मैं बनाती हुए पहले क्या गरूं कि पहले तो मैं सब्सक्राइब को अच्छे से इनको मतलब गया यहां है और यह बनाने के लिए आज में यूज कर रहे हु और नहीं कि इसमे में थोड़ा सा डलाया तो तेल जब भगवान स्री राम बलाएंगे जब स्री राम जब स्री राम जब भगवान स्री राम जब लोग जा रहे हैं तो हमारे मारीनिय प्रधान मंत्री जी ने भी आहन किया है कि कोई लोग ना जाएं कियोंकि वहां काफी व्यवस्ता भंग हो जाएगी इसकारण देखे वैसे तो मैदे को आप किसी भी रूप में खाईए मैरा नुक्षा नहीं करता है लेकिन ऐसा है कभी कबार तो मन करता है यह बड़ों का भी करता है बच्चों का भी करता है इसे मैं अपनी तरब से थोड़ा सा हेल्दी बना देती हूँ इसमें लहसन भी मैंने डाला है अद्रक भी मेने डाला है, ह melee ही लाई है, जीरा भी डाला है और जितने सारे मसााले हुते हैं ना सारे मसाले मैं इसमें, थोड़ी सी खिंदर डाल के एड़ कर दीती हूं थोड़ा सा हेल्दी बले है और अच्छे बने और अर उसके साथ में जितनी भी सबजेंधी सब्जी में यूज करते हैं वही मसाली मैंने इसके इंदर डालें डालने के बाद अच्छे से मैंने इसको चला दिया और उसके कि तेड़ से किसने बोला है यहां पर बैठने के लिए जॉर्ज किसने बोला है यहां पर आने के लिए तो यहां पर हमारी पूजा पार्ट सारी हो चुकी है थोड़ा सा मुसम खुलाई लेकि हवा इतनी तेज है थंडी थंडी हवाई देखेंगे तो सब्जियों को गैस पे पकने के लिए रखने के बाद मैं आई थी थोड़ा सा बालकनी में ये देखने के लिए कि आज का मौसम खुलेगा की नहीं खुलेगा और मौसम देखके मुझे नहीं लग रा कि मौसम खुलेगा काफी दिन हो गए बहुत ज़्यादा बादल रहते हैं काफी ज़्यादा कोहरा रहता है और कपड़ों में तो मतल़्ा भी समझ देजिए कि ठोड़ी से स्मेल सी होने लगी है क्योंकि जब तक कपड़ों को धूप नहीं लग पाती तब सबता रहा आज यूजपर ने आós कुछ तो ठंड की वज़े से हो गए कुछ ऐसा है कि हम लोग ठंड में ना इनकी केर भी नहीं कर पारे ठीक से और इस वज़े से तो मुझे लग रहा है जैसे ही मोसम थोड़ा सा चेंज होगा यानि कि मार्च की महिने में मैं जो ड्राय हमारे पौदे हो गए हम सबको निकालक करते हैं अपने सबजी को फटा-फट से तो यहां पर एक बार मुझे लग रहा है कि सबज थोड़ी से गल गई है तो यहां पर एक बार मैं और चला देती हूं अच्छे से और यह जो आइरन कड़ाई है न मैं इसको इसलिए लेती हूँ एक तो होता है कि बौड़ी के नहीं गली क्योंकि के वर ऐसा होता है कि बटर में थोड़ा सा टाइम डग जाता है लेकिन मैं इनको ऑईल के अंदर थोड़ा सा फ्राइ कर लेती हूं तो जली से गल जाती है सारी चीजें अब अच्छे से पक चुकी है और बस थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि थोड़ी सी क अच्छा लगता है और बच्चों को खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है तो इसमें मैंने थोड़ी सी चीज डाली है ये तो अपने हैसाब से हम डाल सकते हैं कि कितनी खाना पसंद है कितनी नहीं उस हिसाब से और चीज डालने के बाद अब जितने भी मसाले होते हैं उसके साथ भी मैं पास्ता बना लेती हूँ लेकिन मुझे लगता है कि वह थोड़ा सा अनहल्दी हो जाता है क्योंकि उसमें जो मैदे की सौस बनाई जाती है और मैदे के ही यह पास्ता बने हुए होते हैं इसलिए मैं उसको मतलब इंग्नूर करती हूँ लेकिन ऐसा होता है ये सारी चीजे हम डिली तो खाते नहीं है कभी कवारी इन चीजों का मन करता है तो यहाँ पर मैंने लिए टेमाटो केचप और इससे क्यूंकि थोड़ी सी मिठास इसके अंदर आ जाती है इसलिए अगर खाना पसंद नहीं है तो इसे हम अवोइड भी कर सकते हैं लेकिन बच्चों को थोड़ा सा इसमें मिठास पसंद है इसलिए मैं इसको डाल देती हूँ डालने के बाद अब मैं क्या करूँगी इस सारी चीजों को अच्छे से चला दूँगी जिससे जो मैंने ये सारी चीजें डाली है सबजी के अंदर अच्छे से मेल्ट हो जाए और आप देखिए कितनी जल्दी से मेल्ट में हो गई है और जैसे ही हम इसमें चीज डालती है तो एक दम खोट ही अच्छा लगता है थोड़ा सा पानी था वैसे मैंने उसको एक जाली वाली च्छलने के अंदर निकाल दिया था लेकिन उसके बाद भी थोड़ा सा पानी रह गया तो यहाँ पर फिर मैंने उनको दूसरे बाउल्ट के अंदर डाला डालने के बाद जो पानी था वो अलग रख दिया उसके बाद जितने भी पास्ता थे उनको मैंने लेकर इसके अंदर डाल दिया जो मैंने यह पास्ता लिये हैं यह मैंने तीन शेप के अंदर लिये हैं तो तीनों ही शेप के पैकेट मेरे पास में थे तो इसली मैंने थोड़े-थोड़े करके तीनों ही shape की ले लिए और स्वात तो एक जैसा ही होता है बट ये होता है कि हाँ थोड़ा सा अलग दिखाई देता है कि चलो थोड़ा सा शेप की वज़े से तो तीनों ही shape को लेने के बाद और इसमें डालने के बाद अब मैं इनको क ला देती हूं, मिक्स कर देती हूं, जिससे सारी चीजें पास्ता के अंदर अच्छे से मेल्ट हो जाए, और चीज मेरे बच्चों को खाना बहुत ज़्यदा पसंद है, वो तो कही बार ऐसा भी करते हैं, कि उपट से भी थोड़ी सी डलवा लेते हैं, और उसके बार फिर खा ख़िला देती हूं ऐसी चीजें, लेकिन जब रेगुलर जो दिनों होते हैं उन में तो मैं नहीं बना पाती, क्योंकि मेरे खुद के पास में बहुत ज़्यादा काम होते हैं, तो इस बज़ए से में इतना टाइम नहीं निकाल पाती, तो यहां पे जो गर्म गरम पास्ता ह बनके हो चुका है तयार और बहुत ही अच्छा बना दिखने में काफी अच्छा लग रहा था खाने में भी बहुत ज़्यदा टेश्टी बना और कितने लोगों के घर में बैसे तो मुझे लग रहा भई बच्चे मतलब किसी घर में ऐसे बच्चे नहीं होंगे जिनको ये फाश फूड खाना पसंद नहीं है सबको ऐसी चीजे खाना बहुत ज़्यदा पसंद है उन्हें ऐसे कोई मतलब नहीं है कि ये हैल दिया कि अनहल दिया बस ये चाहिए तो हैं पर मेरा गरम गरम पास्ता बनके हो चुका है तयार अब मैं फटा फट से इसे करती हूँ सर्व और सर्व करके मैं सभी लोगों को खिलाती हूँ और खुद भी मैं एंज्जोई करती हूँ तो आप सभी को मेरी आज की ये पास्ता की रेस्पी कैसी लगी और दोस्तों देखे मैं रेगुलर विलोग गिल्कुल भी नहीं डाल पारी हूँ इसके लिए मेरे साथ ना भूस सारे रीजन्स हैं जो मैं आपको बता भी नहीं सकती कई ऐसे कारण है जिनकी वज़े से मैं डेली व्लोगिंग नहीं कर पारी हूँ लेकिन आने वाले टाइम में मैं रेगुलर अपने चैनल पर रहूंगी तो चलिए अब मैं फटाफट से इनको दे देती हूँ और इनको पास्ता खाके कहीं पर जाना है इसलिए और अब मैं अपने लिवी लेकर आ गई और भाई मेरा भी आज तो बहुत ही मन कर रहा है वैसे ऐसी चीजे ना मैं बहुत कम खाती हूँ लेकिन सब को देकर मन करी आता है लगता है कि ने भाई हमको भी खाना चाहिए तो दोस्तों आपको मेरा आज का व्लोग पसंद आया तो लाइक करके जाना कॉमेंट्स करना और आज की मेरी रिस्पी आपको कैसी लगी ये भी मुझे बताना